शाला समय में परिवर्तन के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा 6 दिसंबर 2022 को जारी किया गया, जिसमें बताया गया कि स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार जिला के कलेक्टर महोदय के अनुमोदन के उपरांत जिलों के स्कूलों में शाला समय में परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे हम आदेश में देखें तो बताया गया कि यदि किसी जिले में शीतकाल में न्यूनतम तापमान 5 डिग्री से कम होने एवं ग्रीष्मकाल में अधिकतम तापमान 42 डिग्री से अधिक होने पर जिला शिक्षा अधिकारी के प्रस्ताव अनुसार संबंधित जिला कलेक्टर द्वारा शाला संचालन हेतु समय निर्धारित किया जा सकेगा। तो इसमें बताया गया है कि यदि शीतकाल में किसी जिले में तापमान जो है पाँच डिग्री से कम हो जाता है या फिर जो ग्रीष्मकाल होता है इसमें तापमान बयालीस डिग्री से अधिक हो जाता है, तब ऐसी कंडीशन में जिला शिक्षा अधिकारी प्रस्ताव तैयार करेंगे और इसका अनुमोदन जिला कलेक्टर के द्वारा किया जाएगा और इनके द्वारा शाला संचालन का जो समय है वो निर्धारित किया जा सकता है। अर्थात कब से कब तक शालाओं का संचालन किया जाएगा, किस समय में, इसका निर्धारण जिला कलेक्टर महोदय के द्वारा किया जा सकेगा। और शाला समय में परिवर्तन केवल जिला शिक्षा अधिकारी के प्रस्ताव के अनुमोदन हो जाने के उपरांत ही किया जा सकेगा। तो इस प्रकार से हम देखें तो बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश DPI के द्वारा जारी किया गया है। जैसे प्रदेश के कुछ जिलों की यदि हम बात करें तो कुछ जिलों में जो तापमान है शीतकाल में बहुत ही कम हो जाता है और कुछ जिले में न्यूनतम रहता है। तो ऐसी कंडीशन में जहां पर स्थानीय परिस्थिति के अनुसार जहां पर तापमान पाँच डिग्री से कम हो जाएगा, ऐसे जिलों में जिला शिक्षा अधिकारी के प्रस्ताव के अनुसार अनुमोदन उपरांत शाला समय में परिवर्तन किया जा सकता है। साथ ही हम देखें कि सत्र 2022-23 में जो शीतकालीन अवकाश हैं वो कब से प्रारंभ हो जाएंगे। तो इस संबंध में जैसे हम लास्ट ईयर की बात करें, जो पिछला शैक्षणिक सत्र है 2021-22, तो इस सत्र में स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा पूर्व में ही आदेश जारी कर दिया गया था, जिसमें शीतकालीन अवकाश और ग्रीष्मकालीन अवकाश के संबंध में स्पष्ट उल्लेख किया गया था। लेकिन सत्र 2022-23 की यदि हम बात करें तो अभी तक स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा ना तो शीतकालीन अवकाश के संबंध में और ना ही ग्रीष्मकालीन अवकाश के संबंध में कोई आदेश जारी किया गया है। हाँ, भविष्य में शीघ्र ही इस संबंध में आदेश जारी हो सकते हैं। लेकिन शैक्षणिक कैलेंडर की हम बात करें तो शैक्षणिक कैलेंडर में जो अवकाश निर्धारित किया गया है, जैसे 25 दिसंबर की यदि बात करते हैं तो 25 दिसंबर क्रिसमस डे होता है, इस दिन का अवकाश रहता है और ऑलरेडी संडे है तो इस दिन का अवकाश रहेगा। और इसके उपरांत 26 दिसंबर से 31 दिसंबर तक शैक्षणिक कैलेंडर में शीतकालीन अवकाश दिया गया है, लेकिन इस संबंध में पृथक से आदेश जरूर होंगे। ये थी शाला संचालन के समय में परिवर्तन के संबंध में, साथ ही शीतकालीन अवकाश के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।